सिवान में दूल्हे सहित बारातियों की जमकर पिटाई, बदमाशों ने तो दुल्हन को भी लूट लिया। नमस्कार, A1NEWS देख रहे हैं आप, मैं हूं शिवांगी। आजकल शादी विवाह का सीजन चल रहा है, दूल्हे राजा के साथ barati भी जा रहे हैं। आपने कई शादियों में गोलीबारी और चाकूबाजी जैसी घटनाएं तो सुनी ही होगी, लेकिन सिवान में बिल्कुल गजब ही हो गया है। आपको बता दें कि सिवान में दूल्हे और बारातियों को बदमाशों ने जमकर पिटाई कर दिया है। दरअसल बिहार के सिवान में बारात लेकर जा रहे एक दूल्हे और बारातियों से कुछ दबंगों ने मारपीट की और लूट की गई है। बताया गया कि स्कॉर्पियो सवार दबंगों ने बारातियों और दूल्हे को घेर कर इस घटना को अंजाम दिया है। दूल्हे ने दबंगों पर बारात में ले जा रहे गहने, नगद रुपए लूटने और मारपीट का आरोप लगाया है। घटना के बाद आक्रोशित लोगों ने जीरादेई थाना पर बवाल मचाया। घटना शनिवार को सिवान के जीरादेई थाना क्षेत्र के श्यामपुर बाजार में घटी है। बदमाशों ने दुल्हन तक को भी नहीं छोड़ा। गाड़ी पर बैठी दुल्हन को बाहर निकालकर उसके सारे कीमती सामान, सामान को लूट लिया। बताया जा रहा है कि मुफस्सिल थाना क्षेत्र के रामापाली गांव निवासी नईमुद्दीन अहमद के पोते की बारात रामापाली से भरथुई के लिए जा रही थी। इस दौरान रास्ते में जीरादेई थाना क्षेत्र के श्यामपुर बाजार के पास सड़क किनारे पहले से खड़ी दो स्कॉर्पियो में बैठे लोगों ने पहले दूल्हे की गाड़ी रुकवाई, फिर दूल्हे के साथ मारपीट करने लगे और दूल्हे की गाड़ी में रखे दुल्हन के गहने लूटकर फरार हो गए। बारात में शामिल दूसरी गाड़ी में मौजूद बारातियों ने जब इसका विरोध किया तो उसके साथ भी मारपीट की घटना को अंजाम दिया गया। वहीं इस घटना के बाद सड़क पर अफरा तफरी का माहौल कायम हो गया। जो भी लोग barati गए हुए थे, सारे लोगों में हड़कंप मच गया। अक्सर देखा जाता है कि सिवान में बदमाश किसी को लूट कर भाग जाते हैं, लेकिन यहाँ तो पूरा उल्टा ही हो गया। बारातियों को ही बदमाशों ने लूट लिया और रुकने के बाद लोगों की पिटाई भी किया। उधर घटना के बाद बारातियों ने जीरादेई थाना पहुंचकर जमकर हंगामा किया। पुलिस द्वारा आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई का आश्वासन मिलने के बाद आक्रोशित लोगों का गुस्सा शांत हुआ। दूल्हे के दादा नईमुद्दीन अहमद ने थाने में लिखित शिकायत देकर अज्ञात लोगों पर मारपीट और लूट करने का आरोप लगाया है। वहीं सिवान एसपी शैलेश कुमार सिन्हा ने कहा कि मामले की जानकारी मिली है, घटना की जांच की जा रही है, दोषियों पर उचित से उचित कार्रवाई की जाएगी। सिवान में लगातार देखा जा रहा है कि बदमाशों का हौसला लगातार बुलंद होते जा रहा है। किसी को भी रोक कर लूट लेना आम सी बात हो गई है और बेखौफ बदमाशों ने दूल्हे की पिटाई भी किया और सामान भी लूट लिया। इसके बाद आसपास के इलाकों में चर्चाओं का माहौल गर्म हो गया है। बहरहाल इस खबर पर आपकी क्या राय है, comment बॉक्स में जरूर बताएं।